इस पे आपकी एनालिसिस क्या है और हमारे मार्केट कैसे रिएक्ट करेंगे?
देखिए, पहली चीज तो यहाँ ये कि एग्जिट पोल और एग्जैक्ट पोल में बड़ा फर्क होता है, राइट?
जी <laughs> करेक्ट,
हाँ, तो एग्जैक्ट नतीजे जो आएंगे तब आएंगे। आ, कमोबेश बाजार ये मानकर चल रहा है कि गुजरात में BJP की सरकार होगी। एमसीडी के चुनाव कभी मायने नहीं रखते हैं, लेकिन हाँ इस बार थोड़े से लाइमलाइट में ज़्यादा है, बड़े समय बाद चुनाव हो रहे हैं तो कुछ तो चर्चाएं की जाए।
ज्यादा है। जी।
आ, वो, वो अपनी जगह है जहां पर आम आदमी पार्टी की बहुमत बनने की संभावनाएं पूरी है, और वैसे भी दो टाइम से वहां पर दिल्ली में उनकी सरकार है तो कोई बहुत बड़ी बात है नहीं, वो भी काफ़ी हद तक डिस्काउंटेड है। आ, कितने मार्जिन से कौन किस किस किसकी कितनी सीटें आती वही देखने वाली बात दिल्ली में है।
सही सही बात है,
आ, तीसरा है HimachalPradesh, जहां पर हर बार सरकार बदल जाती है।
करेक्ट,
इस बार शायद हो सकता है ये करिश्मा हो, ज़्यादातर एग्जिट पोल ये बता रहे हैं कि BJP लगातार दूसरी बार पहली ऐसी पार्टी होगी जो सरकार बना पाएगी। बना पाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी बना पाए तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता।
बहुत अच्छी,
तो मुझे नहीं लगता कि देश की ओवरऑल राजनीति के लिहाज से और मार्केट के लिहाज से ये बहुत इंपॉर्टेंट होता।
अच्छा,
इंपॉर्टेंट तब हो सक, हो सकता है जब गुजरात या हिमाचल में दोनों ही जगह BJP की सरकार ना आए, वो मैंडेट ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, उसके दम पर 2024 का अंदाजा लगाए।
हाँ,
लेकिन गुजरात तो गढ़ है और वहां पर संकेत शायद रिकॉर्ड तोड़ जीत के आते दिख रहे हैं। सो कमोबेश बाजार के लिए ये संकेत पॉजिटिव से न्यूट्रल की तरफ है, न्यूट्रल से हल्के पॉजिटिव आप मानकर चल सकते हैं जो एग्जिट पोल के नतीजे आए। अब 8 तारीख को आ जाएंगे आपके सामने एग्जैक्ट नतीजे, तब देख लेंगे।
करेक्ट।
लेकिन ब्रॉडली मतलब इन नतीजों का मार्केट के लिहाज से आप देखें तो बड़ा फर्क नहीं पड़ता। हाँ, अगर नतीजे खराब होते जो रूलिंग पार्टी है उस लिहाज से, अब कई बार लोग ये सोच सकते हैं कि भाई BJP अगर आती तो आपको अच्छा लगता है, हमको अच्छा या बुरा लगने का सवाल नहीं, मार्केट को क्या अच्छा या बुरा लगता है वो इंपॉर्टेंट है।
मार्केट को क्या लगता है? हाँ,
और हम जो एनालिसिस करते हैं वो मार्केट के एंगल से करते हैं। और मार्केट को क्यों अच्छा लगता है वो भी बता दूं।
बिल्कुल,
मार्केट को ऐसा नहीं कि कोई एक्स पार्टी अच्छी लगती है या वाई पार्टी अच्छी लगती है, मार्केट को स्टेबिलिटी और जो पॉलिसी चल रही है अगर बाजार उससे खुश है और उस पॉलिसी की कंटिन्यूटी रहती है तो वो बाजार को पसंद आता है।
स्टेबिलिटी चाहिए, बिल्कुल
और यही वजह है कि अगर BJP आठ तारीख को आपको हिमाचल और दोनों जगह दिखती है और अगर हो सकता है दिल्ली में भी अगर प्रदर्शन जो उम्मीद है उससे बेहतर करे तो आठ तारीख को जो रिएक्शन होगा वो ज्यादा बेहतर हो सकता है।
इंपॉर्टेंट होगा
आज के लिए न्यूट्रल से हल्का पॉजिटिव रिएक्शन नतीजों के दम पर बनता है। सिंपल।
सर।